तो दोस्तो यह है काटी दर्वाजा और आज हम घुमेंगे हरी प्रबात पूट और यहां पर और एक दर्वाजा जी संगीत दर्वाजा कर आ जाता है तो दोस्तों यहां से हमें थोड़ ट्रैक करना पड़ेगा और यहां से देखें और यह जो इनाप सामने देख पर एक गार्डन है हम लोग इसका भी विलॉक करेंगे यह जे भी आपको शो करूंगा बाकि आगे बढ़ते हैं तो यह थोड़ा आपको ट्रैक करना पड़ेगा यहां से तो यहां से आपको टिकेट खरेड़ने 50 रूपीज है पर पर्सन तो यहां से ट्रैक करना है और काफी हाइड के उपर है तो अगर आपको ट्रैक करना पसंद है चलना पसंद है तो आप आ सकते हो वैसे आप कार्स कार भी ला सकते हो यह देखिए आप जो कार्स में भी आ सकते हो बाकी और यह हम लोग उपर आ चुके हैं और यह देखिए और यहां पे आना सिकरेटी सेख होता है अब बीसेफ की तरफ से तो आपका जो ओरिजिनल कोई भी जो आईडी है वह आपको यहां पे देना पड़ता है यहां से आप हिस्ट्री पड़ सकते हो और और आईडी आपको आपस दे दिया जाएगा बार में तो देखिए मेरा हो चुका है जो सिकरेटी चेक और आए हम लोग चलते हैं और आज देखते हैं यह एतिहासिक जो किला और मैं आपको इसके बार में बताओंगा नेसाथ बने दिखेगा और थोड़ा आपको यहां पर ट्रैक करना पड़ेगा और यह देखे और काफे अच्छी प्लेस है और एक बार आपको आना आप सकते हो ट्रैकिंग के लिए इस दम उपर हाइट के उपर इस आप देख सकते हो यह देखे और यहां से ना आपको पूरा श्री दिखेंगा इसे कहते है बादाम वेली अचली स्री नगर है इसे कैसे बादाम वेली कि यह देखे है कितना खूप स्रेड़े के दिखें तो यह दो अधिन आप अधिन यह दो उपर जलता है तो जैसे मैंने कहा कि दिक्रिया से बादा मेली आप यहां से आप देख सकते हो और 50 रूपीज है टिगिट पर परसन का और पता ला एक बार आईएगा ज़रूर काफी अच्छी जगा है हाइट के उपर है आपको ट्रेक करना पड़ेगा यहां से ट्रेक आपको करना ही है और लेकिन यह किनमाने आप उपर आप पहुंच जाओगे तो बहुत अच्छा लेगे आपको और यह जो खिला है इसकी हिस्ट्रे में आपको में बताऊंगा तो बैसाथ बने लिएगा यह रिखिए लेट वियू है ना तो यह देखते हैं से नजरा कैसे लगेगा वैसे मिलगेगा यहां से थोड़ा है उपर से लगेगा नहीं है तोड़ा आप फोटोग्राफी बहुत अच्छी तरह कर पाऊगे और यहां पर देसला लेका सकते हो और पुछ इस्वें नहीं यह खाल नीचे चैकिंग कराना प यहां पर आएगा ज़रूर देखिए तो आए दोस्तों हम लोग उपर फोर्ट में चलते हैं थोड़ा मेले ट्रैकिंग आप करना पड़ेगा ठकान थोड़ी लगेगी और मुझे भी थोड़ी में एंट्रेंस है और मुझे थोड़ी ठकान लगी है और यह देखिए अभी थोड़ी जड़ा ट्रैक है बाकी उपर चणना और आए चलते हैं लेकिन काफी अच्छे प्लेस है और थोड़ा उपर है तो अब ट्रैक तो अब आपको अच्छा लेना है तो आपको करना आप ऑलेगा कर दquisके हैं अब तो ऑफ जाना काफी हाइट के उपर यह जो फिलाब बनाया जो यह देखें और यह किला यानि B.S.F के अंदर यानि B.S.F के जो जवान से हो यहां पर जो है इस किले के रक्षा करते हैं और यह देखे हैं तो यह जो किला है न तो इसकी कुछ हिस्ट्री इस तरीके से है क्योंकि इसे जो बनवाना जो मुगल एमपरर अकबर था तो उसने शुरु किया 20-20 यानि इस किले को बनवाना लेकिन वह सिफ जो है न आूटर वाली बना पाया था सन 1590 में उसके बाद यह वह यह यह इस किले को नहीं बनवा पाया अब यह किला बना कैसे तो जो दुराने एंपरर था कश्मीर प्रोविंस में एक दुरानी एंपर दुरेण एंपर था तो उसके अंदर जो गवर्न था अत्ता मौमत खान उसने ये किला बनवाया कुछ 1808 यानि 1808 में तो और यह देखें और काफी खूब सुरत है तो आईए मैं आपको और भी आशो करता हूं इस किले का इसके अंदर है तो हाँ इसके अंदर है ना एक देखें यानि इसके लेकर मंदिर भी है यह बाजिय में गुरुद्वारा भी है और है कि देखें एक मस्जिद यहां पर और देखें अपदर संकरिये जैंग अ थो इसके इस देखें कं आप देख सकते हो और दर्शन करिये और यह अग्दम बगल में यह ना गुरुदवारा भी है तो आए गुरुदवारे में भी हम दर्शन कर लेते हैं अब देखें वह गुरुजी वह गुरुजी देज़े तो मुझे तो काफी अच्छा लग आकर और यहां पर आकर ना आपको मंदिर मस्जित और गुरुदवारा तीनों के दर्शन हो जाते हैं तो काफी अच्छे बात है यह देखें और यह निशांस यहां थाइब तो मुझे यह ऐट पसंद के लिए कि इस ऐसे ले की और यह का पर बड़ा है काफी बड़ा यह व्याइं फोर्ट है और है यहां पर सामने है ना हमारा जो तिरंग बौक वह ले रहं रहता है और पे सीम्की टिरंगे को यह और तब फैरा गया था और यह जो फ्लैग है इसके कुछ हाइट है कुछ है हंड्रेट फीट यानि हंड्रेट फीट टॉल है और यह देखें आशा पड़ भी सकते हो और एक तिरंगा आप हमें जो यह ना आप निचे से अब देख सकते हैं अगर से रेनावारी जो गुरुद्वार है वहां से और आए उपर चलते और देखते आगे क्या है वां की मिविद्व अपना करते को आपको मेरी वीडियो प्सान आ रहा होगा गर पسना रहे हम एक करें यह श्रीदों को कमेंड़ करें और यह वारतमाता की जजैंख और यहां पर देखें जो लोग रहता है अब जो ब्यसवक्य गयाना जो because of यह यहां पर रहता है् व्हिते किप कम दूट्टी वहां पे होते जोटए डूटी करके फिर और यहां पर आके रहे तो देखिये ह। हमारे जाण श्का которой क scope किस कंडिशन में रेने के लिए भी रेडी रहे तो अब रूत है हमारेмотр Greno in डिफेंस फोसे स्को अरौ है अमारे सानुनी और हो सारी वह अमारे जो डिफेज पॉसेशे होने और ऐए यह देखें यहां से विए कैसा देखता है तरहीं और पुरा यह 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 ज्यांदा कर करें श는지 जो है वो गाड के लिए बना बनवाय गया था यानि नजर रखी जाए देखिए यहां से देखिए क्या भी होए देखिए यह इसे में कहता हूं एक बार तो आप यहां पे जरूर आईएगा थोड़ा आपको ट्रेक करना पड़ेगा लेकिन एक बार आप उपर आगे तो आप यहां से देख सकते हो और फोटोगराफई तो ड ये ला से तो आहां क्या होगी और मैंने भी लिए मेरे पास्ट वीडिय्छल रहे तो मैंने भी इसकी फोटोग्राफी ली है बहुत अच्की फोटोग्राफिय आई है और वीडियो तो आप देए कि लेक्टिए पूरा व्यू यह पूरा श्रीन अगर आप यह आप से आराम से देख सकते हो पर यह आमारे तिरंगा आए दुसरी दरब भी चलते हैं वहां से आपको आपको नजर आए गाए लेकिन फिर भी में आपको लेकर चलता हूं यह आई ने कि क्या आते हैं काफी लोग में आया तब भी काफी लोग आए थे और अभी विंवा रहे हैं तो आप आ सकते हैं आहते कुछ यह से हाँ औलि आपको जो है नए कोई आपका आईडी पांड़े वह आपको साथ रखनाए आधर रख्यान और आपका नाम आपका नेम आपका एड्रेस और आपका फोर नंबर वो लोग मांगते हैं नीचे वह आपको आपका लिखवाना है आपका आईडी काड़ वहाँ पे देना है और फिर आप यहां पे इस फोर्ट के अंदर आके एक्स्प्लॉर कर सकते हैं इस ब्यूटिफुल के लिए को इस ब्यूटिफुल फोर्ट को तो यह देखें और यहां पे एक पुराना मंदिर में प्राशिन मंदिर भी है तोड़ा नीचे है मैं आपको उसका भी विलोग करूंगा एक उन्हों नेक्स विलोग में होगा ने तो वह काभी फेमस मंदिर है और है देखें कि क्या भी यह देखें अ कि इसे में गताओ आएगा जरू है यह देखें कि क्या भी हो है यह देखें हुआ हुआ है हुआ है हुआ है कि यह देखिए तो कश्मिर भी जरूर आएगा घूमने ऐसे जगह है आप श्रीणागर यह श्रीणागर में आता है पूरा और जो रेनावरी गुरुद्वारा है है वह इसके एदम यह जो गुरुद्वारा के दम पीछे के साइड पर यह फोट है तो आवा सकते हो और वुज़ो गुरुद्वारा है उसका भी मैं विलोग करूँगा और यहां पर देखिए ना और के यहां पर लोग रहते थे जब यह जब यह किला बना तो उसके बाद य सब्सक्राइब करते थे और जब वह दुराने एंपायर था और बाकी तो यह देखिए तो यहां पर देखिए अना यह अभी भी यह किला ऐसा का ऐसा खड़ा है यह देखिए यह इतना खुश रहते देखिए और काफे अच्छी तरीके से इसे बनवाया गया था और तो यह मैंने मजीद पर काते सामने है मजीद लेकिन मजीद अभी काम चलना है मजीद का इसलिए भी बंद है वाकि मेरे वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अच्छे कमेंड करें और मेरा सपोर्ट करते रहेगा और मैं आपको और भी सारे अच्छे विलोक्स दिखाऊंगा थैंक यू